कि अधिक पेंट जल्दी ड्राइव हो जाता है तो उससे रोकने के लिए मैं दो प्रकार की टेक्निक यूज़ करता हूं एक कलर पेलेट के उपर और एक कैन्वस के उपर कलर पेलेट के उपर यदि 10 मिनित के लिए वेट रखना है तो मैं सिर्फ फान स्टे कर देता हूं और मैं दी 10 मिनित से ज़्यादा वेट रखना है तो पेलेट को कवर कर देता हूं जैसे एर अंदर नहीं जा सके और एक घंटे के बाद मैं फिर से पिंडिंग करता हूं हाँ आँ जब दो से तीन दिनता कलर को वेट रखना पड़ता है तब पानी देकर उससे कवर कर देता हूं और एक भारी जैसे कुछ उसके उपर रख देता हूं तो कलर आप से जाता है इस प्राकर कलर को बहुत दिन तक वेट रखा जा सकता है सिर्फ चविज गंदे की बीच में पानी देना पड़ता है तो यह है कलर पर टेक्निक कलर के पर कलर देरे सुखे या जली सुख जाई इसमें कुछ फ्राबले नहीं होता है मैं फिले लेयर में एक मोटी सी कलर अपलाए करता हूँ और सेकेंड लेयर में सेम तक तक ती कलर जैसे फास लेयर में उज़ किया था उसी कलर में फिलिसिंग कर देता हूँ यदि कुछ कलेती हो जाता है तो एक मोटी सी लेयर में ठीक करते के उसे थार लेयर में कवर्ट कर देता हूं जब में पेंटिंग ने करता हूं तब पेलेट में पानी लेकर कवर्ट कर देता हूं तो इस टेक्निक में एक पेंटिंग के उपर एक साल या दो साल या उससे अधिक भी काम किया जा सकता है